Subscribe to my YouTube channel Money for You and click the bell icon for latest updates. Hello friends, welcome to my YouTube channel Money for You. मैं अमित और आज हम बात करने वाले हैं three by three Rubik's cube के बारे में। आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि आप किस तरीके से three by three Rubik's cube को सॉल्व कर सकते हैं। तो इस वीडियो को शुरू करने से पहले कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें हैं जो मैं आपको बता देना चाहता हूँ। सबसे पहले आप ये देखें, ये three by three Rubik's cube है और इसमें एक सेंटर होता है जो कभी भी चेंज नहीं होता है। और उसके बाद इसमें चार एज पॉइंट्स होते हैं। हर एज पॉइंट के दो फेस होते हैं, एक ये और दूसरा ये। इस तरीके से हर एक एज पॉइंट के दो फेस आपको दिखेंगे। तीसरी चीज़ है कि हर फेस पर चार कॉर्नर्स होते हैं और हर एक कॉर्नर के तीन फेस होते हैं, वन, टू एंड थ्री। तो ये कुछ बेसिक चीज़ें हैं। और इसके बाद इसमें छः ले छः फेस हैं। तो इस तरीके से जब भी आप फोल्ड करेंगे Rubik's cube को तो आपके सामने जो भी है ये आपका फ्रंट फेस हो जाएगा, ये फ्रंट हो जाएगा, ये बैक हो जाएगा, ये राइट, ये लेफ्ट, ये टॉप और ये बॉटम। तो इतने फेस आपको मिल जाएंगे इसमें। और इसको इसका जो भी मोशन मैं आपको बताऊंगा वो आउटसाइड जो भी मोशन होगा ये क्लॉकवाइज होगा और ये एंटी क्लॉकवाइज होगा, यानी ये मोशन जो है ये एंटी क्लॉकवाइज होगा। तो इसी के साथ शुरू करते हैं आज के ट्यूटोरियल। आज मैं इस वीडियो में आपको दो लेयर्स को सॉल्व करना बताऊंगा, क्योंकि कंप्लीट सॉल्यूशन पे वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। ये एज अ सीखने के लिए है ये वीडियो, तो इसलिए इस वीडियो को मैं काफ़ी आराम से बना रहा हूँ, ज़्यादा फास्ट मोड में नहीं बना रहा हूँ। तो चलिए इसी के साथ शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो दोस्तों आप ये देख सकते हैं कि मैंने इसको जो है सफल कर लिया है इस तरीके से। और इसके बाद हम इस पे जो है एल्गोरिथम अप्लाई करेंगे। तो सबसे पहले हमको करना क्या है कि हमें जो भी कलर पसंद है उसको आप टॉप लेयर पे रख लेंगे। जैसे मैंने ब्लू कलर को ऊपर कर लिया है इसके सेंटर को, और हमको यहाँ पे प्लस का साइन बनाना है ब्लू कलर से। तो उसके लिए करना क्या है, तो सबसे पहले हमें एज पॉइंट्स को मैच करना है। एज पॉइंट मैच करते वक्त आपको ध्यान ये रखना है कि एज का एक फेस तो ब्लू होगा ही और दूसरा फेस जो होगा वो साइड वाले फेस के सेंटर से मैच करना चाहिए। जैसा कि ये एक बना हुआ आप देख पा रहे हैं, ये ब्लू से ब्लू मैच कर रहा है और ये orange to orange centre match कर रहा है। तो इसी तरीके से बाकी के तीन हमको यहाँ पे रखने हैं। तो क्या करना है, आप ये देखिए यहाँ पे रेड टू रेड बना हुआ है, ब्लू है, ये हमने ले ले लिया यहाँ पे। और इसके बाद हमारे पास ये येलो है, येलो हमने ले लिया, ये वाइट है और ब्लू यहाँ पर है। तो हमें हमेशा ये ध्यान रखना है कि जो भी लेयर हम, जो भी एज हम बना रहे हैं उसको लास्ट लेयर में ले लें। तो लास्ट लेयर में लेने के लिए हमें करना क्या है कि इसको नीचे लेना है और इस तरीके से आप टर्न कर दें और इसको लेफ्ट साइड में ट्रांसफ़र कर देंगे और वापस इसको अपनी जगह पे ले आएंगे। ऐसा करने से जो आपने पहला बनाया था वो मिसमैच नहीं होगा। अदरवाइज आप अगर इसको रिवर्स नहीं करते हैं तो ये मिसमैच हो जाएगा, फिर आपकी मेहनत बढ़ जाएगी। तो अभी देखिए आपका ये लास्ट पॉइंट जो है ये भी वाइट टू वाइट मैच हो गया है, तो आप इसको एक सौ अस्सी डिग्री आप टर्न कर सकते हैं। तो ये देखिए आपके पास ये प्लस का साइन बन गया है। अब हमें कॉर्नर्स मैच करने हैं। कॉर्नर मैच करते वक्त आपको ध्यान ये रखना है कि जो भी कॉर्नर आपको मैच करना है वो आपके लास्ट लेयर में ही होना चाहिए। तो इसके लिए सबसे पहले आप देखें कि एक हमारे पास ये डॉट है ब्लू कलर का जो लास्ट लेयर में है, कॉर्नर है, और इसका एक फेस ऑरेंज है और येलो है, यानी ये हमारा इस जगह पर लगेगा। तो हमको इसके सीध में ले आना है नीचे, ये इस तरीके से, ठीक है। अब ये यहीं पे लगना है क्योंकि ये ऑरेंज है, ये येलो है और ब्लू तो है ही है यहाँ पे। तो अब इसके बाद यहाँ पे हम एक एल्गोरिथम अप्लाई करेंगे, bottom anti clockwise, right down या क्लॉकवाइज, बॉटम राइट साइड में एंड Right up. तो देखिए ये मैच हो गया। और उसके बाद ये कॉर्नर हमें मैच करना है, तो आप देख सकते हैं ये एक हमारे पास है जिसका यहाँ पे वाइट और ऑरेंज है। वाइट ऑरेंज मतलब ये यहाँ पे मैच होगा। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले इसके नीचे ले आना है, यहाँ पे लगना है, इसके नीचे लास्ट लेयर में ले आना है। अब यहाँ पे क्या करना है, लेफ्ट Right down, bottom right and right up. ये आप देखिए आ गया है। हमारे पास एक कॉर्नर और बचा है मैच करने के लिए, तो ये देखिए आप, ये कॉर्नर हमारे पास है, तो इसको सबसे पहले यहाँ पे ले आएंगे। अब देखिए ये कॉर्नर हमारे लेफ्ट हैंड पे है, तो अब इस पे रिवर्स एल्गोरिथम लगाएंगे, यानी अभी तक जो हम राइट पे होने पे लेफ्ट टर्न करते थे, तो अभी लेफ्ट होने पे हमें राइट टर्न करना है। Bottom right, left down, bottom left and left up. तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से आपका ये फर्स्ट लेयर जो है ये कंप्लीट हो गया है। ये आप देख सकते हैं सारे सेंटर से मैच हैं एजेस, और ये फर्स्ट लेयर हमारा कंप्लीट भी हो चुका है। इसके बाद हम सॉल्व करेंगे सेकंड लेयर को, और सेकंड लेयर को सॉल्व करने के लिए आपको सबसे अहम चीज़ जो है वो आपको ये ध्यान रखनी है कि लास्ट लेयर का जो एज है, आपको चार एज दिखेंगे, उनके किसी भी फेस में वो कलर नहीं होना चाहिए जो बॉटम का सेंटर है। यानी जैसे कि आप ये देखिए, ये ग्रीन है तो इस पे और इस पे एज के फेस पर ग्रीन कलर नहीं होना चाहिए। हम उसी एज का यूज़ करेंगे एल्गोरिथम अप्लाई करने में। तो आप देख सकते हैं ये हमारे पास है ऑरेंज एंड वाइट, इसमें ग्रीन नहीं है, तो हम इसको जो है एल्गोरिथम अप्लाई करने के लिए यूज़ करेंगे। करना क्या है, सबसे पहले ऑरेंज से ऑरेंज सेंटर को मैच कर दिया। दूसरा फेस जो वाइट है, तो आपको देखना वाइट किस तरफ है, वाइट हमारे राइट में है, तो हमको क्या करना है, इसको लेफ्ट साइड टर्न करना है बॉटम लेयर को, left, then right down, bottom right side and right up. इस तरीके से करने से आपका अपर लेयर का एक कॉर्नर जो है मिसमैच हो जाएगा, तो इसमें कोई भी घबराने की बात नहीं है। इसको आपको फिर यहीं पे पिछले एल्गोरिथम की तरह अप्लाई करके और यहाँ पे आप इसको फिक्स कर सकते हैं। Bottom right, left down, bottom left, left up. ये देखिए आपने वापस इसको कर दिया और आपका ये पॉइंट जो है, ये एज आपका सही जगह पे लग गया है। इसी तरीके से दूसरे पे हम देख लेंगे, ये वाइट एंड रेड है, तो इसको पहले वाइट के सेंटर से मैच कर देंगे। ये देखिए वाइट के सेंटर से मैच हो गया। रेड आपका राइट साइड में है, तो हम इसे कहाँ टर्न करेंगे, लेफ्ट।
and right down, bottom right, right up. फिर ये मिसमैच हो गया। तो ये आप फिर से एल्गोरिथम अप्लाई करके और सॉल्व कर लीजिए। ये देखिए आपका इस फेस का ये एक लेयर कंप्लीट हो गया है। अब आपको सॉल्व करना है ये दो एज, तो इसके लिए आपको एक एज और चाहिए। ये देखिए येलो और रेड का है एज जो यहाँ पे फिक्स होगा। तो हम क्या करेंगे, पहले येलो के सेंटर से मैच करेंगे। रेड अब इस बार हमारा लेफ्ट साइड में है तो हम इसको अप्लाई करेंगे bottom right, left down, bottom left, left up. Left side mismatch हुआ तो पुराना algorithm bottom left, right down, bottom right, right up. ये देखिए हो गया मैच। और इसके बाद ये हमारे पास एक लास्ट एज बचा हुआ है जिसको मैच करेंगे। और इसके लिए हमारे पास कोई भी ऐसा एज पॉइंट नहीं है जो यहाँ से जिस पे एक फेस पर ग्रीन ना हो। यहाँ देखिए आप ग्रीन है, यहाँ इस फेस पर ग्रीन है, यहाँ इस फेस पर ग्रीन है, यहाँ इस फेस पर ग्रीन है। तो फ्रेंड्स ये जो ये आपके सामने जो एक निकल के आया है कि अगर ऐसा आपके पास मिल जाए कि किसी एक फेस पर वो कलर हो जो बॉटम का सेंटर है, तो इसे हम पैरिटी कहते हैं। और इसके लिए फिर कोई एल्गोरिथम काम नहीं करता है। यहाँ पे आपको एक रैंडम एल्गोरिथम यूज़ करना है। उसके लिए करना क्या है कि आपको जो है, जैसे हमने ये ग्रीन कलर ले लिया, या आप इस, इस ऐसे एज को ले लीजिए जिसके फ्रंट फेस पे आपको ग्रीन ना दिखे, यानी वो कलर ना दिखे जो बॉटम लेयर पे है, बॉटम का सेंटर है। तो उससे क्या करना है, ऑरेंज है तो ऑरेंज के सेंटर से मैच करना है। और इसके बाद आप देखिए अगर आपका लेफ्ट साइड का ये एज सेकंड लेयर का मिसमैच है तो आप इसे राइट साइड के एल्गोरिथम इस पर अप्लाई करेंगे। Right, bottom right, left down, bottom left, left up, mismatch, जैसे मैच कर देंगे। Bottom left, right down, bottom right, right up, apply कर दिया। तो जो एज यहाँ था वो यहाँ पे आ गया और इससे आपके बाकी के किसी भी लेयर पे फ़र्क नहीं पड़ेगा, किसी एज पे फ़र्क नहीं पड़ेगा। यही हमारा मिसमैच था और हमने इसको उठा के यहाँ कर दिया। तो अब हम क्या करेंगे, ये देखिए अब हमें जो चाहिए था ऑरेंज और येलो वो हमें यहाँ मिल गया। तो वापस हम इसे ऑरेंज के सेंटर से मैच कर देंगे और येलो चूंकि हमारे लेफ्ट साइड में है तो हम इस पर राइट साइड का एल्गोरिथम अप्लाई करेंगे।
Bottom layer right, left down, bottom left, left up. ये मिसमैच हो गया है, इसको हम वापस मैच कर देंगे। Bottom left, right down, bottom right and right up. तो ये देखिए दोस्तों, आपके पास ये आपके दो लेयर Rubik's cube के सॉल्व हो चुके हैं। तो इस तरीके से आप जो है आसान से एल्गोरिथम को यूज़ करके ये Rubik's cube सॉल्व कर सकते हैं। इस वीडियो में मैं, मैं आपको इन्हीं दो लेयर्स के बारे में बता सकूंगा, क्योंकि नेक्स्ट लेयर के एल्गोरिथम्स थोड़े से टिपिकल हैं और टाइम टेकन है, जिससे वीडियो बहुत ही लंबा और लेंदी हो जाएगा। तो इसके लास्ट लेयर को सॉल्व करने का एक अलग से वीडियो मैं मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, उसका लिंक आप वहां से उसे देख सकते हैं। तो आप कंप्लीट Rubik's cube सॉल्व करना आप जान जाएंगे। तो दोस्तों ये थी वीडियो Rubik's cube को सॉल्व करने के लिए, three by three Rubik's cube को सॉल्व करने के लिए। आपको ये वीडियो कैसा लगा आप हमें comment box में बताएं, और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और अगर आप हमारे इस चैनल के नए व्यूअर हैं तो हो सके तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो thank you for watching this video. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।